एक वक्त की बात है, शेरनी ने जंगल में एक बच्चे को जन्द दिया और जन्द देते ही वह उसी जगह पर मर गई। उतने में उधर से कई सारी भेड गुजर रही थी, वह शेर का बच्चा जिसने अभी-भी दुनिया में कदम रखा था, उन भेडों के साथ मिलकर चला ग लगा था, उसे कुछ आइडिया ही नहीं था कि एक शेर कैसे रहता है और कैसे अपनी जिन्दगी गुजरता है, और उसे यह तक नहीं पता था कि वह एक शेर है, क्योंकि उसके चारों तरफ भेड ही भेड थी और भेड के ही साथ में रहने लगा था, उसने कभी शेर की तर कर भीडो को उसकी आदत हो गई। एक दिन एक बूड़े शेर ने उन भीडों के जुंड पर हमला कर दिया। जब उस बूड़े शेर ने भीडों के जुंड में उस जवान शेर को देखा तो वह हैरान हो गया। उसे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा था। उसने सोचा कि वह शेर से बात करेगा और पूछेगा कि यह सब क्या हो रहा है। उस बूड़े शेर ने भेडों के जुंट पर फिर से हमला किया, उस शेर को पकड़ने के लिए। भेडों में जैसे ही उस बूड़े शेर को देखा तो सब अपनी जान बचा कर भागने लगे। और उन भेडों के साथ वह शेर भी अपनी जान बचा कर भागने लगा। कुछ देर के बाद उस बूड़े शेर ने उस जवान शेर को पकड़ लिया। बूड़े शेर ने उस जवान शेर को पढ़कर यह कहा, अरे बेवगूफ, तु मुझे देखकर भाग क्यों रहा है? जवान शेर ने रोते हुए का, प्लीज मुझे छोड़ दो. मैं एक साधारन सा भेड हूँ, मुझे जाने दो, वो उस बूड़े शेर को देखकर एक भेड की तरह कांप रहा था. बूड़ा शेर ये सुनकर हैरान हो गया और वह समझ गया कि यहां पर क्या हो रहा था. बूड़ा शेर उस जवान शेर को एक नदी के पास ले कर गया. यंग शेर वहां से भागने की कोशिश कर रहा था. लेकिन बूड़े शेर ने उसको नदी की तरफ थकेलते हुए कहा कि अपने आप को इस पानी में देख. नदी का पानी पूरी तरह से शांत था. बूड़े शेर ने जवान शेर को कहा कि अपने चहरे को इस नदी में देखो और फिर मेरे चहरे को देखो. अपनी बॉड़ी को नदी में देखो और फिर मेरी बॉड़ी को देखो. उस जवान शेर ने डड़ते हुए अपना चहरा नदी में देखा और जैसे ही उसने अपना चहरा नदी में देखा तो हैरान हो गया उसने देखा कि वह एक भेड की तरह नहीं, बल्कि एक शेर की तरह दिखता है वह reality को समझ गया कि वह एक भेड नहीं बलकि एक शेर है और एक सेकंड के अंदर ही उसने एक शेर की तरह दहाडा उसकी दहाड को सुनकर पूरा जंगल काम्प गया उसने अपने आप को पहचान लिया, अपनी पावर्स को पहचान लिया और तभी उसने अपने आप में एक ऐसी energy महसूस की जो उसने आज से पहले कभी नहीं की थी फिर उसने सोचा की एक भेड की तरह जीना reality नहीं थी वह सिर्फ एक mentally concept था पर अब वो reality को जान चुका था इस कहानी से बहुत ही deep message निकल कर सामने आता है अपने अंदर से उस weakness को निकालो जो आपके अंदर जूट बोल बोल कर बैठा है आप भी एक share की तरह हो जो भेडों के बीच फंस चुके हो आपके आसपास जितने भी लोग हैं वह आपको यह feel कराते हैं कि आप अपनी life में कुछ नहीं कर सकते हो क्योंकि कही नाखी आप भी उनके साथ रह रहकर उनकी तरह बनने की कोशिश करते हो आपको इस भीड से अलग खड़े रहना है और अपनी potential, अपनी powers और अपनी ability को पहचानना है और जिस दिन आप अपनी powers, अपनी ability को पहचान लोगे उस शेर की तरह तब आपको दहारने से कोई भी नहीं रोक पाएगा